चलिए नेक्स्ट स्टूडेंट से मिलवाता हूं Radhika, जिसकी ऑल इंडिया 197 रैंक है। Radhika ने फाइनल ईयर के साथ ये रिजल्ट दिया है और Radhika, Radhika की सक्सेस स्टोरी Radhika ही बताएगी। पहले तो आप ये बताइए कि आपने कब प्लान किया और जब प्लान किया तो कैसे सोचा और कैसे अपने आप को स्टार्ट किया और फाइनल ईयर के साथ दोनों मैनेजमेंट कैसे किया। अक्सर फाइनल ईयर वाले बच्चों के साथ ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, आपने देखा भी होगा कॉलेज में 70-80% बच्चे तो फाइनल ईयर के वजह से प्लान ही नहीं करते कि क्या करना है लाइफ में। तो वो एक टारगेट होता है और फिर कॉलेज का एक प्रेशर होता है। इनफैक्ट आप अच्छे कॉलेज में पढ़े हुए हो तो वहां पे अपना एक प्रेशर है कि वहां पे परसेंटाइल मेंटेन रखना है, सेशनल मेंटेन रखना है।
अच्छा।
तो इन सब के साथ अपनी कैसे प्रिपरेशन की और आपकी इस अच्छी सी रैंक के लिए बहुत सारी पहले शुभकामनाएं।
Thank you sir. सबसे पहले मैं तो मैं शरद सर, प्रतीक सर और पूरे इम्पेटस स्टाफ को thank you बोलना चाहूँगी। इवन मेरे फ्रेंड सर्कल को भी, सबको बहुत बहुत thank you. अपने पेरेंट्स को, अपने फैमिली को, अपने भाई बहन सबको मेरा बहुत thank you. अब मैंने अपना ग्रेजुएशन भोपाल के कॉलेज से किया है। भोपाल में नूतन कॉलेज है जो अच्छा जाना माना कॉलेज है। मैं भोपाल सिर्फ अपने ग्रेजुएशन के लिए आई थी। मैंने सोचा था मैं यहाँ से अपना ग्रेजुएशन करूँगी, किसी कंपटीशन की तैयारी कर लूँगी, हो जाएगा। फर्स्ट ईयर तो मैंने ऐसे ही निकाल दिया। जब मैं फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो गया, सेकेंड ईयर स्टार्ट होने वाला था, तब मेरे कजिन ने मुझे बोला कि तुम जब बीसीए कर रही हो तो तुम MCA कर लो। मैंने थोड़ा सोचा, फिर मैंने सोचा ठीक है किसी प्राइवेट कॉलेज से कर लेंगे। उस टाइम तक मुझे NIMCET के बारे में कुछ नहीं पता था। सेकेंड डे मैंने न्यूज़पेपर में देखा कि मेरी स्कूल का एक बॉय था, उसने NIMCET क्रैक किया और वो त्रिची गया। उस टाइम मुझे NIMCET के बारे में पता चला। फिर मैंने सोचा पता नहीं, उस टाइम मुझे पता ये नहीं पता था कि भोपाल में भी NIMCET की कोचिंग है। तब ये लगा कि कॉलेज तो भोपाल में है और कहीं जाके प्रिपरेशन कैसे होगी, फिर छोड़ दिया। फिर जब कॉलेज आई फ्रेंड से और पता चला, फिर इम्पेटस के बारे में पता चला, फिर सोचा पता नहीं क्रैक कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। फिर सर के वीडियोस देखे यूट्यूब पे, देन एक बिलीव आ गया खुद में कि हम कर सकते हैं। फिर इम्पेटस आई, सर से मिली तो और कॉन्फिडेंस आ गया कि हम कर सकते हैं। उस टाइम मैं सेकेंड ईयर में थी। सर ने बोला बेटा अभी बहुत टाइम है, आप अभी डिसीजन लो और अभी से स्टार्ट कर दो। मैंने उसी टाइम डिसीजन ले लिया था, मुझे अभी करना है स्टार्ट, मैंने कर दिया। तब मैं जब यहाँ आई उससे पहले मैं अपनी लैंग्वेज की कोचिंग स्टार्ट कर चुकी थी, तो मेरा टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा था, दोनों कोचिंग का टाइम सेम था। फिर सोचा क्या करूं, करूं नहीं करूं। फिर जो लैंग्वेज की कोचिंग थी वो सुबह 7 बजे लगती थी, मैं यहाँ पीजी में रहती थी, इतनी सुबह जाना। फिर सोचा लाइफ में स्ट्रगल तो करना ही है तो स्टार्ट करो। फिर उसे सुबह शिफ्ट किया, मॉर्निंग में 7 बजे घर से निकलती थी, वो कोचिंग की, वहाँ से कॉलेज गई, कॉलेज से यहाँ आई, यहाँ क्लासेस अटेंड करी।
जिसके शाम को सात बजे घर पहुंचती थी मैं। तो सेकेंड ईयर ऐसे ही, यहाँ सिर्फ क्लास अटेंड करने आती थी। उस टाइम पे मैंने कॉन्सेप्ट बनाए, ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं हो पाती थी, फिर भी आरडी सब्जेक्टिव तो सॉल्व हो ही जाती थी। देन ऐसे ही चला, सेकेंड ईयर कंप्लीट हो गया। सेकेंड ईयर में ये फील किया अपने सीनियर्स कैसे पढ़ते हैं, कौन क्या कर रहा है, कौन कहाँ मिस्टेक कर रहा है, उनको देखना, अपने को कहाँ पर अपनी गलती सुधारनी है, ये सब किया। फिर फाइनल ईयर में पढ़ा, जैसे ही सेकेंड ईयर कंप्लीट हुआ, यहाँ सुबह से शाम तक हम लोग पढ़ते थे, बारह-बारह घंटे हम लोग यहीं रुकते थे। फिर ऐसे ही चलता रहा। फिर कोविड आ गया, तो कोविड की वजह से तो बहुत डिस्टर्बेंस हो गया था, सब लोग घर चले गए, घर पे पढ़ाई एकदम से हो नहीं पा रही थी। उस टाइम डिमोटिवेशन तो इतना आ रहा था सबके अंदर कि पढ़ाई तो पता नहीं कहाँ थी। फिर थोड़े दिन पढ़ाई छूट भी गई थी, इवन एक महीने तक मैं तो बुक्स नहीं उठा पाई थी, मेरी पढ़ाई इतनी डिस्टर्ब हो गई थी। फिर सबसे बात करी, फ्रेंड से बात करते थे, सर के वीडियोस देखते थे, फिर मो-, थोड़ा मोटिवेट हुए। फिर सोचा कि दो साल से हम स्ट्रगल कर रहे हैं, तो अब लास्ट टाइम में हम क्यों कॉम्प्रोमाइज़ करें। फिर इस ऐसे पढ़ाई करी और लास्ट टाइम में बीएचयू का एग्ज़ाम हुआ तो थोड़ा कॉन्फिडेंस आ गया कि अब और पढ़ें। फिर NIMCET की डेट आ गई तो लास्ट दो महीने अच्छे से पढ़ाई करी। वो दो महीने पढ़े तो वो दो साल की जो मेहनत थी वो सब हमें काम आई। तो ऐसे NIMCET क्रैक हुआ। और यहाँ पर, यहाँ पर भी हम जब बैठते थे तो यहाँ पर हम लोग ऐसा नहीं कि अकेले पढ़ रहे हैं, यहाँ हम सब मिलजुल कर पढ़ते हैं। अ, किसी एक को तो मन, किसी एक ने बोल दिया कि मेरा मन नहीं लग रहा है, तो हम लोग उसे डांट देते कि नहीं तू पढ़। एक इस कोने में बैठेगा तो दूसरा उस कोने में बैठता था। कभी-कभी बातें कर लेते थे, सर ये कभी डांट भी देते थे। और तो ऐसे ही। और यदि आप फर्स्ट ईयर या सेकेंड ईयर में हो और यदि आपने डिसाइड किया है कि मुझे एमसीए करना है और NIMCET करना है, तो आप अभी डिसीजन लो और अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। आप भले ही बहुत मत पढ़ो, चार घंटे पढ़ो काफ़ी है आपके लिए, बट आप स्टार्ट अभी कर दो। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब आप फाइनल ईयर में रहोगे तो आपके ऊपर प्रेशर नहीं आएगा, कॉलेज का प्रेशर भी नहीं आएगा और यहाँ का भी प्रेशर नहीं आएगा।
देखिए राधिका ने कितनी अच्छी बात बोली। मैं एक और बात बताऊंगा, ये बच्ची ने सेकंड ईयर में ज्वाइन किया था और सेकंड ईयर में इसने बस केवल क्लास रेगुलर अटेंड करती थी और थोड़ी सी पढ़ाई की, फाइनल ईयर के साथ ज्यादा टाइम दिया, लॉकडाउन में एक दो महीने पढ़ाई नहीं की, उसके बाद भी एंड रिजल्ट अच्छा इसलिए है क्योंकि सेकेंड ईयर से पढ़ा था, कंसेप्ट बना के पढ़ा था। तो आप सब बच्चों को मैं एक बात बोलना चाहूंगा, कई बार ड्रॉप की वजह ये होती है कि हम लेट स्टार्ट करते हैं। जैसे जो आप बच्चे देखते हो कई बार जिन्होंने ड्रॉप लिया है, उसका रीजन ये नहीं होता है कि उनको नॉलेज नहीं, उसका रीजन होता है कई बार उनकी पढ़ाई उतने समय में नहीं होती। अब इसने जो सेकंड ईयर से पढ़ाई की उसका देखिए आपको एंड रिजल्ट आपके सामने। तो मैं आप सब बच्चों को यही बोलूंगा कि आप लाइफ में जो भी करो, चाहे MCA एंट्रेंस करो या कोई भी एग्जाम की तैयारी करो, चाहे आप सिविल सर्विसेज की करो, चाहे एमबीए की, पर समय रहते हुए करो।
और जिस दिन ये डिसाइड कर लो करना है, उसके बाद मुड़ के मत देखो, तो सक्सेसफुल होना तय है, इसमें कोई रोक नहीं सकता। तो राधिका, आपकी इस रैंक के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। अब आपको अभी जीवन में बहुत आगे बढ़ना है। आप जिस जगह से बिलोंग करते हो, हरदा जैसी जगह पे, वो बहुत छोटी जगह है। हरदा एक एमपी के पास छोटी सी जगह है और मैं श्योर हूं कि अब आपको पूरा हरदा पहचानने लगा है, तो अब वो आपको देख के आगे बढ़ेगा।
Yes sir.
जैसे एक के बाद पीछे दूसरी चेन लगती है ना, तो अभी आप देखोगे कि आज आप इस साल आप सक्सेसफुल हुए, नेक्स्ट ईयर आपको 10 बच्चे निकलते दिखेंगे, अगले साल उसके भी 10 गुने, यानी 10 टाइम्स रेशो से बढ़ता चलता है। और ये बनाए रखना है आपको। all the best.
Yes sir. Last में मैं एक मैसेज गर्ल्स के लिए बोलूंगी। गर्ल्स को बहुत प्रॉब्लम होती है। सबसे पहले तो कि घर से बाहर पेरेंट्स भेजने में थोड़ी उनको लगता है कि घर से बाहर लड़की इतनी दूर रहेगी। मेरे साथ भी हुआ है। जब मैं यहाँ आई थी उस टाइम लोग कुछ तो लोग बोल देते हैं कि नहीं बाहर मत भेजो, तो पेरेंट्स के दिमाग में कुछ चलता रहता है। फिर भी उन्हें समझा कर वो कर, अ, समझा बुझा कर मैं यहाँ आ गई थी। अभी भी जब मैं NIMCET की प्रिपरेशन करी थी, मैंने अपने घर वालों को नहीं बताया था कि मैं आउट ऑफ एमपी जाऊंगी या जो भी। बस मैंने बोल दिया था मैनिट मुझे मिल जाएगा तो मैं वहां से कर लूंगी। उन्हें लगता था ठीक है भोपाल में ही पढ़ लेगी। जब मेरा रिजल्ट आया तब तक उन्हें यही लगता था कि ये यहीं से पढ़ लेगी। फिर रिजल्ट आया, वो लोग खुश हो गए। अब वो तैयार है, अभी भी थोड़ा हिचकिचाए बाहर में, बट उन्हें समझाया, सर ने समझाया, तो अब सब लोग तैयार है। तो गर्ल्स कभी कॉम्प्रोमाइज मत करना लाइफ में, आप स्ट्रगल करो, आप एक स्टेप चढ़ो, आगे की लाइन वैसे ही क्लियर हो जाएगी। तो बस स्ट्रगल करना, स्ट्रगल तो करना पड़ेगा लाइफ में कुछ गेन करने के लिए।
देखो राधिका, देखिए राधिका ने कितनी अच्छी बात बोली। गर्ल्स के साथ एक्चुअल में ये कॉमन प्रॉब्लम होती है कई बार, और गर्ल्स जब निकलती है बाहर तो पेरेंट्स और घर वाले तो तैयार होते हैं, पर कई बार रिलेटिव्स या कई बार आसपास के लोग इस बात के लिए कि गर्ल्स को बाहर भेजना आज खतरे से खाली नहीं है, समय खराब चल रहा है, ये सब बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स आते हैं। तो ऐसे में माँ बाप भी डर जाते हैं, एक नेचुरल बात है क्योंकि बच्चों को लेके बात है। पर फिर भी कहीं ना कहीं मैं सभी गर्ल्स को एक बात बोलूंगा कि अगर आपने लाइफ में कुछ करने का ठान लिया है तो आपके सपोर्ट में सब खड़े हो जाएंगे, पर सबसे पहले आपको खड़ा होना पड़ेगा। तो कई बार जब गर्ल्स मुझसे पूछती हैं कि सर हमारे घर वाले बोलेंगे हम बाहर नहीं भेजेंगे या हम ये नहीं कर पाएंगे, तो मैं बोलता हूं वो तो जो सोचते हैं वो छोड़ो, आप क्या सोचते हो उससे डिपेंड करता है। अगर आपकी कन्विंसिंग पावर अच्छी है और आपका डिसीजन स्ट्रांग है तो घर वाले आपके साथ खड़े हैं, और अगर आपके डिसीजन स्ट्रांग नहीं है तो घर वाले साथ नहीं खड़े होंगे। अक्सर स्मॉल सिटीज में, स्मॉल टाउन में दिक्कत आती है, जैसे मैंने आपको बोला, देखिए इसने बताया, क्योंकि जिस जगह से निकली वहां पर निकलने के बाद घर वालों को बहुत प्रेशर होता है कि बच्चा निकला है, अगर कहीं कुछ गड़बड़ हो गई तो सब लोग बहुत कुछ हमें सुनाने वाले। ये एक डर, वो सब कौन सुनाने वाले ये किसी को नहीं पता होता, पर ये डर बहुत परेशान करता है।
Yes sir.
तो ऐसे बच्चे मेरे हमेशा मैं बोलता हूं जो गर्ल्स बाहर निकलती है एक रोल मॉडल होती है, और आपके सामने राधिका भी एक रोल मॉडल है। और राधिका आपको पता नहीं है, पर जो बच्चे सुन रहे होंगे जिनके साथ प्रॉब्लम होगी, मैं श्योर हूं कि वो इसको देख के एक सही डिसीजन ले पाएंगे। चलो all the best.
Yes sir. Thank you sir.